दोस्तों हमारे चैनल के काफ़ी सारे व्यूवर्स ने ये सवाल पूछा है कि क्या अकाउंट्स की जॉब के लिए टैली सॉफ्टवेयर का सीखना जरूरी है या फिर इसके अलावा कोई दूसरा ऑप्शन भी होता है, या फिर आपको कहीं ये बात बोली जा रही है भी आप टैली सॉफ्टवेयर सीख लो आपको किसी कंपनी में अकाउंटेंट की जॉब मिल जाएगी, या फिर आप केवल टैली सॉफ्टवेयर सीखने को ही अकाउंट्स का कंप्लीट कोर्स समझ रहे हो। तो आज की इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देख लेना, क्योंकि इस वीडियो में आज आपको मैं प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनने तक के सफर में आपको कौन-कौन से स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं ये सारी आपको मैं पॉइंट ऑफ व्यू के साथ स्टेप टू स्टेप बताने वाला हूँ विद प्रैक्टिकल के साथ में, और कौन सा अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको पहले सीखना चाहिए। तो इसलिए इस वीडियो को आप एंड तक कंप्लीट जरूर देखना, इसमें सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को आप अपने उन दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना जो आपके दोस्त अपने अकाउंट्स के फील्ड में करियर बनाना चाहते हैं, यानी कि वो अकाउंट्स के कंप्लीट कोर्स को सीखना चाहते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी कोई सुझाव हो, आपका भी कोई क्वेश्चन हो तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके क्वेश्चन का रिप्लाई देने की। तो दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर देना। अगर आपने हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करी है तो इस चैनल को भी सब्सक्राइब करने के साथ साथ नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर ऑन कर लेना, क्योंकि हम आगे भी आपके लिए इसी टाइप की प्रैक्टिकल वीडियो और नॉलेजेबल वीडियो लाते रहेंगे। तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहन सुथार और आप सभी दोस्तों का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो दोस्तों शुरुआत हम करते हैं टैली वर्सेस अकाउंट्स कोर्स की। भी टैली और अकाउंट्स के कोर्स में कितना डिफरेंस है, क्योंकि ज़्यादातर स्टूडेंट्स ये समझते हैं भी हमने टैली सॉफ्टवेयर को सीख लिया है और अब हमने अकाउंटिंग का कंप्लीट कोर्स भी कर लिया है। तो दोस्तों इन दोनों बातों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस भी है, क्योंकि टैली एक अलग अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है और अकाउंट्स अपने आप में भी एक कला है। क्योंकि जो टैली है ये एक अकाउंटिंग का सॉफ्टवेयर है जहां पर अकाउंटिंग का वर्क किया जाता है अकाउंट को सीखने के बाद में। अब अगर आप टैली सॉफ्टवेयर सीख रहे हो किसी भी इंस्टीट्यूट पे जाके, तो वहां पर आपने देखा होगा कि आपने वाउचर में जाके आपने एंट्रियां करनी सीखी होगी, परचेज वाउचर की, सेल वाउचर की, पेमेंट की, रिसिप्ट की, या फिर आपने F11 या फिर F12 में इनके कॉन्फ़िगरेशन फीचर्स के बारे में आपने जाना है, टैली में कंपनी क्रिएट करना, स्टॉक आइटम क्रिएट करना, लेजर क्रिएट करना। यहाँ तक तो आपने अच्छी तरीके से सीख लिया, चाहे आपने बुक्स के नॉलेज के थ्रू सीखा हो, चाहे आपने किसी वीडियो का ट्यूटोरियल से आपने सीखा हो। तो अगर आपके माइंड में यहाँ तक ये बात सीमित रहेगी कि आपने टैली सीख लिया, इसका मतलब आपने अकाउंट्स को कोर्स सीख लिया, तो यहाँ तक आप बिल्कुल गलत हो। अब अकाउंट्स एक अलग है, क्योंकि हम जब भी किसी कंपनी में या किसी भी शॉप पे, चाहे वो छोटी सी छोटी दुकान है, वो चाहे बड़ी सी बड़ी कंपनी है, वहां पर उसके मैनेजमेंट का हिसाब किताब रखने के लिए हमें अकाउंट्स की जरूरत पड़ती है, उनके अकाउंट्स को समझने की जरूरत पड़ती है। क्योंकि टैली में आपने क्या किया है भी लेजर बना लिया प्रॉपरली, आपने एंट्री भी सही तरीके से कर ली, चाहे बुक्स को देख के करिए चाहे कहीं से करिए, लेकिन जब तक आपको इस बात का पता नहीं होगा भी जो आपने ट्रांजैक्शन करी है उसके पीछे उसका लॉजिक है, यानी कि उसमें अकाउंट पे क्या इफेक्ट आया है। अब जो आपने लेजर बनाया है वो जो लेजर है वो कौन सा ट्रेडिंग का पार्ट है, कौन सा लेजर हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का पार्ट होता है, कौन सा हमारा बैलेंस शीट का पार्ट होता है, कौन सा कैपिटल का पार्ट होता है। अगर आपको इन बातों का नहीं पता है तो आपको केवल आप एज ए कंप्यूटर ऑपरेटर हो, यानी कि एज ए टेली ऑपरेटर हो, न कि अकाउंटेंट हो। अब अकाउंट्स को समझने के लिए आपको बेसिक अकाउंट्स के फंडामेंटल आने चाहिए, इसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। अब जो सेकंड बात आती है Tally versus other accounting software. अब इसका मतलब हो गया, अब मान लीजिए भी आपने किसी इंस्टीट्यूट पे टैली सीख भी लिया, अब आपने किसी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई किए है एज ए अकाउंटेंट की पोस्ट के लिए, लेकिन वहां पर उस कंपनी में टैली सॉफ्टवेयर यूज नहीं होता है, वहां पर मान लीजिए ये मार्क अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर यूज होता है। आपने टैली सीखा है लेकिन टैली आपका भी बेकार हो रहा है क्योंकि कंपनी में मार्क सॉफ्टवेयर यूज हो रहा है। लेकिन अब आप यहाँ पर आके कंफ्यूज हो जाओगे कि मैंने तो यार मार्क अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को सीखा ही नहीं है, मैंने तो केवल टैली सीखा है, मार्क अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर के फीचर्स के बारे में मेरे को तो कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है। क्योंकि अब इस तरीके की कंफ्यूजन बहुत सारे अकाउंटेंट के माइंड में आएगी, क्योंकि ज़्यादातर वो यही बोलेंगे कि हमने टैली कोर्स कर लिया लेकिन हमें जॉब नहीं मिल रही। अब जॉब नहीं मिलने का कारण ये भी बहुत एक बड़ा फैक्टर होता है, क्योंकि आपने केवल टैली सीखा है न कि कोई अकाउंट सीखा है। अब हो सकता है वहां पर मार्क सॉफ्टवेयर भी आपको मिल जाए, या मार्क के अलावा हो सकता है वहां पर बीजी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर मिल जाए। अब इसके जैसे आपको लाखों अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर मार्केट में अवेलेबल है, इनमें से कोई भी आपको मिल सकता है। तो वहां पर आपको बहुत बड़ी कंफ्यूजन पैदा हो जाएगी, बहुत आपकी नौकरी पे एक खतरा आ जाता है भी आपने टैली सीखा लेकिन टैली आपका सीखा हुआ काम नहीं आ रहा है। अब इसका अब हम बात करते हैं अकाउंट्स के रूल की। अब यहाँ पर हमारा असली फैक्टर शुरू होता है भी आपको प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनने के सफर तक आपको क्या बातें ध्यान में रखनी जरूरी है और साथ में साथ आपको कौन-कौन से सॉफ्टवेयर पे भी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। तो दोस्तों सबसे पहले किसी कंपनी में जॉब करने से पहले आपको अकाउंट्स के बेसिक फंडामेंटल आपको पता होना चाहिए, यानी कि भी अकाउंट्स में रियलिटी में है क्या, अकाउंट्स के रूल क्या है, डेबिट क्रेडिट क्या होता है, कौन से लेजर होते हैं जो पर्सनल अकाउंट्स में कवर होते हैं, कौन से रियल अकाउंट्स के कवर में लेजर कवर होते हैं, कौन से नॉमिनल अकाउंट्स के अंडर में कवर होते हैं। लेजर तो आपने बना दिए लेकिन आपको ये नहीं पता भी रियल अकाउंट का मतलब क्या होता है, पर्सनल अकाउंट्स का मतलब क्या होता है और नॉमिनल अकाउंट्स का मतलब क्या होता है। अब नॉमिनल अकाउंट्स का कहाँ पे इसका इफेक्ट पड़ता है, पर्सनल अकाउंट्स का कहाँ पे इफेक्ट पड़ता है, रियल अकाउंट्स का कहाँ पर इफेक्ट पड़ता है। तो आपने एंट्री करनी तो प्रॉपर अच्छी तरीके से सीख लिया, आपको पता है कि परचेज की एंट्री एफ नाइन के कमांड से यूज होती है, सेल की एंट्री एफ एट के कमांड से यूज होती है, और आपने एंट्री करने भी आपको आती है, लेजर भी क्रिएट करने आते हैं, स्टॉक आइटम भी क्रिएट करने आते हैं, लेकिन इसके पीछे का फंडामेंटल आपको नहीं पता भी इसका इफेक्ट कहाँ जा रहा है। अगर ये एंट्री हमारी जो हमने करी है अगर इसको हम डिलीट कर दें तो हमारी बुक्स ऑफ अकाउंट्स पर क्या इफेक्ट पड़ेगा।
ट्रेडिंग पे क्या इफेक्ट पड़ेगा, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पे क्या इफेक्ट पड़ने वाला है, या फिर बैलेंस शीट में क्या इफेक्ट पड़ेगा। अगर बैलेंस शीट में इफेक्ट पड़ेगा तो हमारी कोई लायबिलिटी साइड पे पड़ेगा या फिर एसेट साइड पे पड़ेगा, कहाँ पे पड़ेगा। तो ये सारी बातें आपको बेसिक नॉलेज होना जरूरी है। तो इसलिए प्रोफेशनल अकाउंटेंट बनने के लिए, यानी कि परफेक्ट अकाउंटेंट बनना चाहते हो तो सबसे पहले आपको इन बेसिक फंडामेंटल के बारे में जानकारी होना अच्छी तरीके से बहुत ही जरूरी है। आप अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपको चाहे कम आता कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आपको अकाउंट्स का फंडामेंटल, अकाउंट्स के रूल्स आपको अच्छी तरीके से प्रैक्टिकल तरीके से आपको पता होना बहुत ही जरूरी है। हम इसके बारे में आपको बताएंगे भी अकाउंट्स के रूल क्या होता है, डेबिट क्रेडिट्स के बारे में और पर्सनल अकाउंट्स में किस तरीके से लेजर बनते हैं, ये सारी बातें आज हम प्रैक्टिकली हम बताएंगे। और उसके बाद में बारी आती है, अगर आपने इन बातों को सबको सीख लिया, अच्छी तरीके से सीख लिया, आपने टैली सॉफ्टवेयर को भी अच्छी तरीके से सीखा या टैली के अलावा आपने कोई दो चार और भी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपने सीखे हैं, अकाउंटिंग के गोल्डन रूल्स के बारे में भी आपको अच्छी तरीके से पता है, डेबिट क्रेडिट के बारे में आपको अच्छी तरीके से पता है। और अब बात आती है प्रैक्टिस की, कि हम प्रैक्टिस किस तरीके से करें। अगर आपने किसी कंपनी में जॉब की अप्लाई से पहले आपने जो भी सॉफ्टवेयर सीखा है और वहाँ पर जो भी आपने एंट्रियाँ करनी सीखी है वो बिजनेस के रियल अकाउंटिंग वाउचर से आपने सीखी है। जैसा कि ये अकाउंटिंग वाउचर हो गए, अब इस तरीके से अकाउंटिंग रियल वाउचर के साथ आपने सीखी है, इस तरीके से आपने रिसिप्ट बुक से रिसिप्ट बनाना सीखा है, सेल वाउचर से सेल वाउचर की एंट्री आपने करनी सीखी है, तब आपको कोई ज़्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है। अब एक्चुअल में होता क्या है भी, जब भी कोई नया स्टूडेंट किसी इंस्टीट्यूट पे जाके सॉफ्टवेयर सीखने की शुरुआत करते हैं तो वहाँ पर रफली और डम्मी एंट्री ही चलती है ऑलमोस्ट ज़्यादा। ये तो मैं ये नहीं कहता भी सभी जगह सभी जगह होती है, ऑलमोस्ट ज़्यादातर एज पर बुक्स नॉलेज के आधार पर ही एंट्रियाँ करवाई जाती है, क्योंकि टैली सॉफ्टवेयर की बुक्स आती है, अदर सॉफ्टवेयर की क्योंकि ज़्यादातर अभी बुक्स मार्केट में अवेलेबल नहीं है, तो वो ज़्यादातर रिकमेंड यही करते हैं भी आप टैली सॉफ्टवेयर को सीखो। अब जैसे कि मैंने बताया भी आपने टैली सॉफ्टवेयर सीखा, लेकिन कंपनी में आपको कोई दूसरा अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर मिल गया, तो अब वहां पर आपको ज़्यादा कंफ्यूज होती है। अगर आपने रियल बिजनेस के साथ प्रैक्टिस करी हुई है, अकाउंट्स के रूल आपको अच्छी तरीके से पता है, तो आपको जी अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर आपके सामने कोई आ जाए, अगर आपने एक अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर को अच्छी तरीके से सीख लिया तो जो बाकी के जो अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर होते हैं वहां पर आपको कोई ज़्यादा दिक्कत होने वाली नहीं है। अब आपको मैं इसका प्रैक्टिकल उदाहरण बताता हूँ। जैसे कि आप टैली सॉफ्टवेयर में मतलब सेल की एंट्री आप कर रहे हो, तो आपने जैसे कि एफ एट यूज कर लिया और एफ एट में जाके सेल वाउचर की एंट्री करना शुरू कर दी। अब मान लीजिए यही वाउचर आपके पास में है और इसी सेल वाउचर की एंट्री करनी है, ये तो आप टैली सॉफ्टवेयर में आपने करने सीख लिया। अब मान लीजिए अब आपको बीजी सॉफ्टवेयर में ये बात बोली जाए इसकी एंट्री करके दिखाओ, तो आप ट्रांजैक्शन में जाके आपको पता है सेल वाउचर में एंट्री यहाँ पर हो जाती है। तो ये बेसिक फंडा, यानी कि वाउचर हर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर में आपको मिलेंगे, लेकिन उनके थोड़ा सा जो लेआउट का डिजाइन है वो थोड़ा सा डिफरेंस होता है हर अकाउंटिंग सॉफ्टवेयर का। और ये बात अगर करें मार्ग सॉफ्टवेयर की, तो मार्ग में भी आपको यहाँ पर सारी बातें मिल जाएंगी। जैसे ट्रांजैक्शन में जाओगे, ट्रांजैक्शन में सेल पे जाओगे, बिल पे जाओगे, तो यहाँ पर भी आपको सारी एंट्री करने को मिल जाएगी। बस बशर्ते आपको अकाउंट्स को अच्छी तरीके से समझना पड़ेगा।
न कि आपको कोई डम्मी एंट्री से अगर आपने प्रैक्टिस करी है तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाओगे इन वाउचर की इस टाइप के लेआउट की डिजाइन को देख के। इस टाइप का सॉफ्टवेयर तो मैंने कभी देखा ही नहीं है, ये कौन कौन से फीचर हैं। ये फीचर सारे हर सॉफ्टवेयर में होते हैं, कई सॉफ्टवेयर में ऑलरेडी ऑन होते हैं, कई सॉफ्टवेयर में इनको ऑन बाद में करवाया जाता है। तो इसमें आपको घबराने की जरूरत नहीं है सॉफ्टवेयर के पीछे, बस आपका जो अकाउंट का जो प्रैक्टिकल बेस है वो आपका स्ट्रोंग होना जरूरी है। तो अकाउंट का अगर बेस स्ट्रोंग करना है तो इसके लिए आपको सबसे पहले तो आपको अकाउंट्स के गोल्डन रूल वगैरह पता होना चाहिए, पर्सनल अकाउंट्स वगैरह पता होना चाहिए और आपको रियल बिजनेस की प्रैक्टिस की करनी चाहिए। अब बात आती है भी जब भी कोई नया बंदा किसी कंपनी में अप्लाई करता है, अगर वहां पर उसको ये बात बोली जाए भी आप हमें इस वाउचर की जर्नल वाउचर भी एक जर्नल एंट्री करके आप हमें बताओ, यानी कि उनको ये बात बोली गई भी जर्नल एंट्री करके दिखाओ एक मैनुअल पेज के ऊपर। तो अब नया जो बंदा होता है वो इसको क्या समझेगा भी हमें जर्नल वाउचर में एंट्री करने के लिए बोला जा रहा है। तो वो जल्दबाजी में क्या करेगा, सॉफ्टवेयर को ओपन करेगा, जो भी जर्नल वाउचर की कमांड है जैसे टैली में F7 हम यूज करते हैं, तो यहाँ पर जाके एंट्री करने की कोशिश करेगा, जबकि वो इस बात को नहीं समझ रहा भी जो क्वेश्चन किया गया वो क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन ये था भी इसकी जर्नल एंट्री बना के बताओ, न कि जर्नल वाउचर में एंट्री करके बताओ। तो ये एक बहुत बड़ा कंफ्यूजन होता है नए बंदे के दिमाग में, क्योंकि उसको जर्नल वाउचर का पता होता है लेकिन जर्नल एंट्री के बारे में नहीं पता होता। और फिर वो कहते हैं भी हमें अकाउंट्स की जॉब नहीं मिलती, हमने जो टैली सॉफ्टवेयर सीखा था, हमने जो पैसा लगाया था वो सारा हमारा बेकार हो गया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ आज की इस वीडियो से आज आपको कुछ सीखने को जरूर मिला होगा। वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट करके भी जरूर बताना। अगर आपकी भी इसी टाइप की कोई और कोई क्वेरी है तो भी आप हमें कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे उन पे एक स्पेशल सेपरेट वीडियो बनाने की। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नए टॉपिक के साथ।